Good morning children. How are you all? Hope you all are fine. Children, today I am going to teach you ascending order in maths. बच्चों, आज मैं आपको मैथ्स में असेंडिंग ऑर्डर पढ़ाऊंगी। असेंडिंग ऑर्डर का मतलब होता है कि कोई भी जो भी आपको कुछ नंबर्स दिए रहेंगे उसको आप उस नंबर को छोटे से बड़े अरेंज करना है। जैसे कि सबसे छोटा है जो नंबर होगा उसको सबसे पहले लिखेंगे, फिर उसके बाद वाले को राइट करेंगे, फिर उसके बाद वाले को जो सबसे बड़े नंबर होगा वो सबसे लास्ट में हम लोग राइट करेंगे। तो बच्चों, आज हम लोग असेंडिंग नंबर बनाएंगे। यहाँ देखिए, फर्स्ट में क्या है, टू वन थ्री। अब इन तीनों नंबर में आपको सोचना है कि सबसे छोटा नंबर कौन सा होता है। टू होता है कि वन होता है कि थ्री होता है। तो सबसे छोटा नंबर वन होता है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ वन लिखेंगे। उसके बाद टू आता है, उस, उसके बाद आता है या नहीं आता है ये नहीं देखना है, ये देखना है कि इसके इस तीनों में से इसके बाद कौन सा आता है। वन के बाद मतलब उससे बड़ा कौन है वो उसको राइट करना। वन के बाद यहाँ पे टू है और उसके बाद फिर थ्री है। अब नेक्स्ट में देखिए, तो आप देख रहे हैं ना असेंडिंग ऑर्डर में छोटे नंबर सबसे पहले लिखेंगे, फिर उसके बाद वाला नंबर, फिर उसके बाद वाला नंबर को राइट करेंगे। अब यहाँ देखिए एट सिक्स फोर, इसमें सबसे छोटा नंबर है फोर, फिर सबसे एट बड़ा है, सिक्स भी बड़ा है, लेकिन सबसे छोटा नंबर फोर है। तो हम लोग को छोटा नंबर सबसे पहले लिखना है, छोटे नंबर से हम लोग को अरेंज करना है, उसी को असेंडिंग ऑर्डर कहते हैं। ठीक है, तो इसमें सबसे छोटा नंबर है फोर, फिर उसके बाद सिक्स, उसके बाद फिर एट। तो इस तरह से आपको लिखना है असेंडिंग ऑर्डर में। जब भी अगर आपको असेंडिंग ऑर्डर बनाने दिया जाए तो सबसे पहले अपने दिमाग में सोच लेना है कि छोटा नंबर से छोटे से बड़े नंबर को हम लोग को लिखते हुए जाना है। नेक्स्ट है फोर फाइव टू, इसमें सबसे छोटा नंबर है टू, तो टू को सबसे पहले लिखेंगे, फिर उससे बड़ा फोर है और सबसे बड़ा फाइव है। तो आपको इसी तरह से अरेंज करना है, सबसे छोटा पहले, फिर उसके बाद वाल उससे बड़ा जो होता है वो लिखेंगे, फिर, फिर जो सबसे बड़ा वो सबसे लास्ट में राइट करेंगे। नेक्स्ट नंबर है ट्वेल्व टेन एट, इसमें सबसे छोटा नंबर है एट, फिर टेन, एट के बाद क्या है टेन है, और टेन के बाद फिर ट्वेल्व है। तो इसी तरह से आपको अरेंज करना है, जो सबसे छोटा है उसको सबसे पहले लिखना है। अब इसमें फाइव फोर्टीन थर्टीन, इसमें सबसे छोटा नंबर कौन सा है फाइव, तो फाइव को सबसे पहले लिखेंगे। फिर फोर्टीन बड़ा है ना थर्टीन से, तो सबसे उस पहले थर्टीन लिखेंगे, और उसके बाद थर्टीन के बाद फोर्टीन आता है, तो सबसे बड़ा नंबर सबसे पीछे लिखेंगे। ठीक है, सबसे छोटा नंबर सबसे पहले लिखेंगे और सबसे बड़ा नंबर है वो सबसे लास्ट में लिखेंगे। इसी को कहते हैं असेंडिंग ऑर्डर में, इसी को नंबर्स को हम लोग अरेंज करते हैं, छोटे से बड़े की ओर बढ़ते हैं, बड़े नंबर की ओर बढ़ते हैं। एटीन, ट्वेंटी, सिक्सटीन। अब इसमें सबसे छोटा नंबर है सिक्सटीन पहले लिखेंगे, फिर एटीन, फिर ट्वेंटी। इसी तरह से आपको अरेंज करना, छोटे से बड़े अंक की ओर बढ़ना है, ठीक है। ट्वेल्व, फोर, टेन, इसमें सबसे छोटा नंबर फोर है, फिर ट्वेल्व है और फिर ये लास्ट ट्वेंटी है, है ना। सबसे छोटा नंबर पहले और सबसे बड़ा नंबर लास्ट में। नाइनटीन, ट्वेंटी सिक्स, सेवनटीन, इसमें आप देखिए सबसे छोटा नंबर कौन सा है, सेवनटीन है, फिर नाइनटीन है, फिर ट्वेंटी सिक्स है। तो ये आपको देखना है ध्यान से, गलती नहीं करना है, सबसे ध्यान से आपको देखना है कि सबसे छोटा नंबर कौन सा है। इन तीन आपको नंबर दिया रहेगा या पांच भी इस तरह से नंबर दिया रहेगा, उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन उन पांचों या ये, अभी तो मैंने तीन ही नंबर दिया, इन तीनों में से आपको देखना सबसे छोटा नंबर कौन सा है। तो जैसे सेवनटीन है तो सेवनटीन, फिर उससे बड़ा नाइनटीन, फिर उससे बड़ा ट्वेंटी सिक्स। अब सिक्सटी, ट्वेंटी, टेन, इसमें सबसे छोटा है टेन, फिर ट्वेंटी, फिर सिक्सटी। आप देख रहे हो ना कि सबसे छोटा नंबर मैंने पहले लिखा, फिर उससे बड़ा सेकंड में लिखा, और जो सबसे बड़ा होता है उसको मैंने पीछे लिखा है। Okay children, that's all for today children, thank you.